वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो मैं आपको बीएड का जो सिलेबस के जो बुक है नॉलेज एंड करिकुलम यानी कि ज्ञान और पाठ्यक्रम का थर्ड यूनिट स्टार्ट करा रही हूँ। और लास्ट वीडियो में मैंने आपको यूनिट सेकंड का जो क्वेश्चन किया था वो है सांख्य दर्शन। ये मैंने आपको लास्ट वीडियो में आपको करवा दिया था, ठीक है? और आज आपका है नॉलेज एंड करिकुलम का थर्ड यूनिट और इसका पहला क्वेश्चन पाठ्यक्रम की क्यों आवश्यकता है? पाठ्यक्रम यानी कि क्या होता है, होता है? करिकुलम ठीक? जिसके हिसाब से स्कूल चलता है, सिलेबस क्या पढ़ाना है, पूरे साल उन्हें कैसे तैयारी करनी है तो ये पाठ्यक्रम की क्यों आवश्यकता है, करिकुलम की आवश्यकता क्यों है? तो पाठ्यक्रम देश, काल एवं परिस्थितियों के अनुरूप बदलता रहता है। किसी भी पाठ्यक्रम का निर्माण तत्कालीन शिक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त करने हेतु किया जाता है। परंतु सामान्य तौर पर पाठ्यक्रम निर्माण के कुछ प्रमुख उद्देश्य इस प्रकार है। तो पाठ्यक्रम का इसलिए बनाया गया है ताकि छात्रों का सर्वांगीण विकास कर सक, करना यानी कि ऑल राउंड डेवलपमेंट बच्चों का हो सके। पाठ्यक्रम का प्रथम व सर्वप्रथम उद्देश्य बालक के व्यक्तित्व के समस्त पहलुओं तथा शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक, नैतिक, व्यावसायिक, सांस्कृतिक एवं एवं आध्यात्मिक का विकास करना, यानी कि ऑल राउंड डेवलपमेंट बच्चे का करना है, इसलिए पाठ्यक्रम बनाया जाता है कि पाठ्यक्रम में ये सारे जो हैं टॉपिक उसमें शामिल हो। सेकंड है सभ्यता व संस्कृति का हस्तांतरण तथा विकास करना। पाठ्यक्रम मनुष्य की सभ्यता व अनमोल संस्कृति को सुरक्षित रख के उसे आगामी पीढ़ी को हस्तांतरित करना है। तो ये जो पाठ्यक्रम बनाता है, जो मनुष्य की जो सभ्यता है, आगे आने वाली या पहले जो संस्कृति है वो बच्चों को मिलती रहती है। इस प्रकार मानव सभ्यता, संस्कृति की रक्षा, हस्तांतरण का विकास करना ही पाठ्यक्रम का उद्देश्य है। बालक को बालक का नैतिक और चारित्रिक विकास करना। पाठ्यक्रम के माध्यम से बालक में सहानुभूति, सहयोग, सहनशीलता, सद्भावना, अनुशासन, मित्रता, निष्कपटता व ईमानदारी जैसे उच्च नैतिक गुणों का विकास किया जाता है, जिससे बालक एक सर्वश्रेष्ठ नागरिक बन सके। इस प्रकार पाठ्यक्रम का मुख्य उद्देश्य बालक का नैतिक व चारित्रिक विकास करना भी है। फोर्थ है आपका बालक की मानसिक शक्तियों का विकास करना, यानी मेंटल डेवलपमेंट करना या मोरल वैल्यू डेवलप करना, कल्चर डेवलपमेंट करना, ठीक है। तो मेंटल डेवलपमेंट कैसे होगा? पाठ्यक्रम का एक उद्देश्य बालक की विभिन्न प्रकार की मानसिक शक्तियों तथा चिंतन, मनन, तर्क, विवेक, निर्णय, स्मरण आदि का समुचित विकास करना भी होता है। इसी के फलस्वरूप बालक के व्यक्तित्व का पूर्ण विकास होता है, बच्चे की पर्सनैलिटी का पूर्ण विकास होता है। अभी तो हमने पढ़ लिया ऑलराउंड डेवलपमेंट यानी कल्चर डेवलपमेंट, मोरल डेवलपमेंट और मेंटल डेवलपमेंट हो, ऐसा पाठ्यक्रम बनाने की आवश्यकता होती है। फिफ्थ है बालक की रचनात्मक व सृजनात्मक शक्तियों का विकास करना, ठीक है, क्रिएटिविटी को डेवलपमेंट करना।
पाठ्यक्रम के अंतर्गत आने वाले विषयों एवं खेलकूद व अन्य पाठ्येतर क्रियाकलापों एक्टिविटीज़ जो क्लास में आयोजित किए जाते हैं, उसका उद्देश्य है बालक में सृजन, ठीक है, क्रिएटिविटी करने का, स्ट्रक्चर करने का, निर्माण करने का शक्तियों का जगाना होता है। पाठ्यक्रम बालक के विकास की विभिन्न अवस्थाओं के अनुरूप ही बालक की क्षमताओं व अभिवृत्तियों को विकसित करके विभिन्न प्रकार की रचनात्मक, सृजनात्मक शक्तियों का विकास करता है। सिक्स है बालक में गतिशील लचीले मस्तिष्क का निर्माण करना, ठीक है, मस्तिष्क का निर्माण करना, एक्टिव प्रोग्रेसिव प्रोग्रेसिव माइंड का डेवलपमेंट करना। कहा गया है कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है, इसी प्रकार स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण भी शिक्षा द्वारा किया जा सकता है। वस्तुतः पाठ्यक्रम विभिन्न विज्ञानों, सामाजिक विषयों व अन्य क्रियाओं के मस्तिष्क की गतिशीलता व लचीलेपन की वृद्धि करने में सहायक होता है। सेवन देखिए, खोज की प्रवृत्ति को बढ़ावा देना। पाठ्यक्रम बालकों को विभिन्न प्रकार का गहन ज्ञान प्रदान करके उसमें उत्सुकता व जिज्ञासा का प्रवृत्ति बढ़ाता है, जिससे बालक अधिक अधिक ज्ञान प्राप्ति का प्रयास करें। इस प्रकार बालक में खोजी व अनुसंधान की प्रवृत्ति को बढ़ाना ही पाठ्यक्रम के मुख्य उद्देश्य में आता है, ठीक है, खोज की प्रवृत्ति को। आठवां है बा, बालक को भावी जीवन के लिए तैयार करना, फ्यूचर लाइफ के लिए। शिक्षा संपूर्ण जीवन की तैयारी है, इसलिए पाठ्यक्रम बालकों की उनके भावी जीवन के लिए तैयार करता है। पाठ्यक्रम विषयों क्रियाओं के मध्य समन्वय सामंजस्य स्थापित करके बालकों को शारीरिक, मानसिक, सर्वांगीण विकास करने का प्रयत्न करता है, ताकि बालक का संतुलित विकास हो सके, वह अपने भावी जीवन में सफल मनुष्य बनकर उभर सके, ठीक है। ये आपके आठ आठवां पॉइंट था। नाइन्थ पॉइंट देखिए, शैक्षिक विकास प्रक्रिया का स्वरूप निर्धारित करना। पाठ्यक्रम का दायित्व भी है कि बालक के प्रति होने के साथ साथ संपूर्ण शिक्षा प्रक्रिया की ओर भी है। पाठ्यक्रम शिक्षण क्रियाओं व शिक्षक के मध्य की अंतक्रिया को स्पष्ट करता है। साथ ही शिक्षक व शिक्षार्थी के मध्य किस प्रकार की अंतक्रिया हो उसका स्वरूप भी निर्धारित करता है। दसवां पॉइंट है, बालकों की क्षमता, ठीक है, योग्यता एवं रुचि का विकास करना। उनमें कैपेबिलिटीज, उनमें जो पोटेंशियल है, उनका जो एप्टीट्यूड है, उनको कैसे उनका विकास करना है। पाठ्यक्रम का एक उद्देश्य विशेष बालकों की सुसुप्त क्षमताओं यानी सोई हुई क्षमताओं एवं योग्यताओं का विकास करना होता है, इसलिए पाठ्यक्रम में अलग अलग क्रियाकलाप दिए जाते हैं। साथ ही वह बालक प्रकार की रुचियों को भी प्रोत्साहित करता है। बालकों में लोकतांत्रिक भावना का विकास करना। पाठ्यक्रम का एक उद्देश्य, विशेष उद्देश्य बालकों की सामाजिकता एवं सुनागरिकता का प्रशिक्षण देकर उनमें लोकतांत्रिक भावना का विकास करना, ताकि बालक स्वतंत्रता, समानता, भ्रातृत्व व उदारता के मूल्यों को आत्मसात करके अपना समाज व देश का विकास कर सके।
बालकों के विचार, तर्क, निरीक्षण शक्तियों का विकास करना। पाठ्यक्रम का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है कि बालकों को ऐसा वातावरण प्रदान करे जिसमें बालक जो है अपने विचार, अपने थिंकिंग, अपने रीजनिंग, ठीक है, अपने निरीक्षण शक्ति, ऑब्जर्वेशन पावर का विकास कर सके। बच्चों को विचार युक्त बनाए, तर्क सम्मत निर्णय लेने, निरीक्षण शक्तियों का विकास हेतु पाठ्यक्रम की उचित वातावरण का निर्माण करता है। तो इस प्रकार अपने इन महत्वपूर्ण उद्देश्यों के कारण पाठ्यक्रम का शैक्षिक प्रक्रिया में विशिष्ट स्थान है, ठीक है, यानी कि पाठ्यक्रम का एक एजुकेशनल प्रोसेस में बहुत ही इंपॉर्टेंट स्थान है, इसलिए पाठ्यक्रम बनाना जरूरी है कि बच्चों को पूरे साल में कैसे उनका डेवलपमेंट करना है। इन्हीं कारणों से पाठ्यक्रम की आवश्यकता होती है तथा यही वह महत्वपूर्ण कार्य जिन्हें पाठ्यक्रम संपन्न करता है। ये सारे काम पाठ्यक्रम से ही हो सकते हैं, ठीक। तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन आपका हो गया थर्ड यूनिट का। बाकी काम नेक्स्ट क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन जो है नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन था, पाठ्यक्रम की आवश्यकता क्यों होती है, और ये इसके बारह पॉइंट मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए।